हेलो गाइस, लास्ट क्लास में हमने देखा था कि गोलीय दर्पण में प्रतिबिंब का बनना, उसमें हम लोगों ने देखा था अवतल दर्पण में प्रतिबिंब का बनना और उत्तल दर्पण में प्रतिबिंब का बनना। तो इस इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि अवतल दर्पण का उपयोग, अवतल दर्पण का उपयोग कहाँ कहाँ होता है। तो पहला हमारा पॉइंट जो है कि अवतल दर्पण का उपयोग टॉर्च, सर्च लाइट तथा वाहन यानी व्हीकल में प्रकाश का शक्तिशाली समांतर प्रकाश पुंज प्राप्त करने के लिए किया जाता है। जैसे कि हम लोग देख चुके हैं कि मतलब जैसे गाड़ी का जो लाइट होता है वो जब भी लाइट ऑन करा जाता है तो वो एक सीधा रेखा में पूरा जाता है, पूरा ढेर सारा लगता है कि प्रकाश किरणों का समूह जा रहा है और वो बहुत मतलब कि बहुत इंटेंसिव होता है। तो इस प्रकार से ना अवतल दर्पण का उपयोग टॉर्च, सर्च लाइट और वाहनों के व्हीकल के के समांतर प्रकाश पुंज को प्राप्त करने के लिए किया जाता है। और सेकंड आपका है चेहरे चेहरे का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए सेविंग दर्पणों, सैलून में अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। लाइक जब हम लोग जब सैलून जाते हैं तो देखते हैं कि बहुत सारे और भी बहुत सारे प्लेस में चेहरा जो होता है ना हम लोग का फेस, उसका बड़ा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए ना अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। अवतल दर्पण में होता क्या है ना कि जो भी प्रतिबिंब बनता है ना वो मैक्सिमम ये होता है कि बड़ा बनता है, तो जिसे सैलून में आसानी होता है किसी चीज़ को डिटेल में देखने में, तो जिसके लिए वहाँ पे अवतल दर्पण का उपयोग होता है। थर्ड है आपका दंत विशेषज्ञ, जो दांत का स्पेशलिस्ट स्पेशलिस्ट होता है ना, वो आप लोग जो दांत होता है बहुत क्रिटिकल पार्ट्स होते हैं ना दांत में, तो और बहुत छोटे छोटे होते हैं, तो उसको ना उसका बड़ा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए दंत विशेषज्ञ अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं, जिससे हम लोग का दांत का डिटेल सारा पता चल सके और उसका सही से उपचार हो। और चौथा आपका है सौर भट्टियों में सूर्य के प्रकाश के केंद्रित सॉरी को केंद्रित करने के लिए अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। तो सौर भट्टी में क्या होता है ना कि सौर भट्टी में सूर्य का जो प्रकाश रहता है वो अलग से आता है, तो उसको एक साथ एक सीध में लाने के लिए उपयोग किया जाता है, जिससे क्या होता है ना कि जो उसका सूर्य का जो प्रकाश होता है वो बिखरा हुआ रहता है ना, वो एक सीध में आ जाता है, एक जगह पे उसका फोकस हो जाता है, जिसके कारण उसका प्रकाश का उसका शक्ति बढ़ जाता है और उसका उपयोग हम लोग सौर भट्टी में करते हैं। तो इस प्रकार हमने देखा कि अवतल दर्पण में किस प्रकार, अवतल दर्पण का किस प्रकार उपयोग होता है। अब हम लोग नेक्स्ट देखेंगे उत्तल दर्पण का उपयोग। तो यहाँ पे आपका है कि उत्तल दर्पण का उपयोग, उत्तल दर्पण का उपयोग साइड मिरर वाहनों के पश्च दृश्य दर्पण के रूप में किया जाता है। इसका मतलब क्या हुआ कि हम लोग गाड़ी में देखें कि जो साइड में मिरर लगा हुआ रहता है वो पीछे के गाड़ियों को देखने के लिए उपयोग किया जाता है, जिसका उपयोग फॉर फॉर हम लोग देखते हैं ना कि जब गाड़ी में हम लोग पीछे से कोई भी चीज़ आते रहता है तो हम लोग को पीछे दिखा, सामने के साइड मिरर में दिखाई देता है, वहाँ पे उत्तल दर्पण लगा हुआ रहता है और उसका उपयोग किया जाता है। फिर नेक्स्ट यहाँ पे कुछ क्वेश्चन, उसको हम लोग अभी सॉल्व करेंगे।
गाइस यहाँ पे है आपका क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन कि अवतल दर्पण के मुख्य फोकस को परिभाषित करें। तो अवतल दर्पण का मुख्य फोकस, तो पहले भी मैंने आप लोगों को बता चुका कि फोकस किसे कहते हैं और उसका डेफिनेशन दिया हुआ है। फिर हम लोग फिर से देख लेंगे कि क्या होता है अवतल दर्पण का फोकस। तो अवतल दर्पण में प्रकाश परावर्तन के पश्चात प्रकाश किरण मुख्य अक्ष को जिस बिंदु पर काटता है उसे हम लोग फोकस कहते हैं। तो यहाँ पे हम लोग चित्र के माध्यम से समझेंगे। ये हो गया आपका अवतल दर्पण, ये आपका हो गया मुख्य अक्ष, और ये आपका हो गया पोल, ये आपका हो गया फोकस, और ये आपका वक्रता केंद्र। ये जो फोकस की दूरी होती है ना, फोकस दूरी वक्रता के त्रिज्या के आधी होती है। यहाँ पे ये देख लेंगे एक बार कि इसे हम लोग आर कहते हैं, और ये आपका हो गया फोकस दूरी, ठीक है। फिर तो ऐसे ये लाइट किरण जा रही है, ये जिस बिंदु पे काटेगी इसे ही हम लोग फोकस कहते हैं। फोकस जो होता है वक्रता केंद्र का लगभग आधा होता है, मतलब पूरा आधा होता है। फिर इस ये जो चित्र है आप लोग समझ गए फोकस किसे कहते हैं। इसके माध्यम से हम लोग सेकंड क्वेश्चन देखेंगे। सेकंड क्वेश्चन आपका है कि कि गोलीय दर्पण में गोलीय दर्पण में वक्रता त्रिज्या मीन्स आर 20 सेंटीमीटर है। तो यहाँ पे कितना हो गया आर बराबर 20 सेंटीमीटर। हम लोग को फाइंड करना है यहाँ पे कि फोकस क्या होता है, कि इसका फोकस कितना होगा। तो हम लोग यहाँ पे देख चुके कि आर जो होता है वो फोकस का जस्ट डबल होता है। तो आर इक्वल टू हम लोग देखें कि टू एफ होता है, ठीक है। तो यहाँ पे कितना है, आर इक्वल टू ट्वेंटी दिया हुआ है। तो हम लोग ऐसा लिख सकते हैं टू एफ, फिर दो से काट दिए इसको, तो एफ इक्वल टू आपका हो गया टेन। इसका फोकस दूरी क्या हो गया आपका टेन सेंटीमीटर। तो आपका फिर इससे आगे हम लोग देखेंगे थर्ड क्वेश्चन, ऐसा कौन सा दर्पण होता है ना जो प्रतिबिंब को आवर्धित तथा सीधा बनाता है। तो इसका आंसर होगा अवतल दर्पण। और आपका फोर्थ क्वेश्चन है कि हम वाहनों में ना उत्तल दर्पण का उपयोग क्यों करते हैं। तो हम लोग देखें ना कि जो उत्तल दर्पण होता है वो हमेशा प्रतिबिंब को ना काल्पनिक बनाता है और सीधा बनाता है। और जो परावर्तक पृष्ठ होता है, जैसे कि इसका जो परावर्तक पृष्ठ है वो बहुत कम एरिया कैप्चर कर रहा है, लेकिन जो उत्तल दर्पण होता है ऐसे करके, तो यहाँ पूरा दूर दूर का एरिया से प्रकाश आ सकता है और इसका बस इतना के अंदर से ही आएगा प्रकाश।
लाइट, और इसका इधर से भी लाइट आ सकता है, इधर से भी, सारी तरफ से, तो जिसका कारण इसका परावर्तक पृष्ठ बड़ा होता है, तो जिससे ना पीछे जो गाड़ी चलाते वक्त जो पीछे की वस्तुएं होती है उसको देखने में आसानी होती है। और ये हमेशा प्रतिबिंब को ना अपने अंदर बनाता है दर्पण के पीछे। तो अगर यहाँ से लाइट आ रहा है ना तो प्रतिबिंब जो सारी बनेगी वो दर्पण के अंदर पीछे बनेगी, जिसके कारण प्रतिबिंब जो होगा वो मतलब कि ज़्यादा एरिया को कैप्चर करेगा और एक आईने के अंदर समेट लेगा, तो जिससे ना उत्तल दर्पण का हम लोग ज़्यादा उपयोग करते हैं। फिर इसके आगे हम लोग नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे, दर्पण सूत्र।